नमस्कार दोस्तों, welcome back to channel. Hope आप सभी ने नीदरलैंड ट्रिप पार्ट टू को एंजॉय किया है और आज हमारे ट्रिप का है थर्ड डे और आज हम चल रहे हैं tulips के खेत देखने के लिए और साथ ही हम चलेंगे बीच पे। तो यहाँ पे मैं कुछ ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। आप सभी को पता है नीदरलैंड पार्ट वन में मैंने बताया है कि हमने कुछ सामान पैक किया था ब्रेकफास्ट के हिसाब से। तो यहाँ पे मैं कुछ ब्रेकफास्ट बनाऊँगी और हम लोग ब्रेकफास्ट करेंगे और फिर हम लोग निकल जाएँगे खेत देखने के लिए। तो चलिए आपको भी साथ में लेके चलते हैं और जहाँ तक पॉसिबल हो ये वाला भी प्लेस आपको पूरी तरह से दिखाने की कोशिश करेंगे। सो फाइनली हम लोग यहाँ पे रीच हो चुके हैं जहाँ पे tulips के खेत है और बस खेत की ओर बढ़ रहे हैं और साथ ही आपको खेत भी दिखाएँगे, उसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन भी देंगे कि यहाँ पे लोग तूलिप की कैसी खेती कैसे करते हैं और कब करते हैं और इन फूलों का ये लोग क्या करते हैं। तो चलिए खेत में। तो हम खेत में आ चुके हैं और यहाँ पे आप ऑरेंज कलर के और कुछ रेड कलर के तूलिप के फ्लावर देख रहे हैं। ये फ्लावर का कुछ सर्टन सीज़न होता है, जैसे कि मार्च से तो मई तक इनका सीज़न होता है और बाद में इन फ्लावर्स को हटा दिया जाता है। जैसे कि आप India में देख सकते हैं कि India में दिवाली के टाइम पे मारीगोल्ड का बहुत ज़्यादा सीज़न होता है और उसके बाद में मारीगोल्ड निकाल दिए जाते हैं। बस उसी तरह से इन नीदरलैंड कंट्री में ये लोग तूलिप की खेती करते हैं और परफ्यूम के लिए और बुके के लिए इनको बेच देते हैं। अगर ये बच जाए तो फिर इन्हें लास्ट में हटा देते हैं। और ये जो नीदरलैंड का लिस्से गांव है, बहुत खूबसूरत गांव है और यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ ये दूर दूर से लोग इन्हें देखने के लिए आते हैं। सबसे ख़ास बात कि यहाँ पे आपको कोई टिकट नहीं देनी पड़ती और साथ ही इसके कोई चार्जेस नहीं देने पड़ते। ये लोग फ्रीली अलाउ करते हैं, हम लोग जाके फ़ोटो शूट कर सकते हैं और साथ ही इन फूलों को देख सकते हैं। और सच में ये जो खेत है इतना प्यारा लगता है। हम लोगों ने देखा है कि सच में ये बहुत सुंदर दिखता है।
बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इन लोगों ने हर एक कलर के tulips को उगाया है। और साथ ही इस बीच में हमने देखा कि यहाँ पे कुछ लोग मशीन से फ्लावर निकाल रहे थे जड़ से, आप देख सकते हैं। और सच में हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि इतने प्यारे फ्लावर ये लोग इस तरह से निकाल रहे थे, क्योंकि इन लोगों को यहाँ पे दूसरी खेती करनी होती है, जैसे कि ये लोग वेजिटेबल्स उगाते हैं। से India में चना, तुअर दाल, इस इस इन चीज़ों की खेती की जाती है और बस इसी तरह से नीदरलैंड में, यूरोप कंट्रियों में इन चीज़ों की खेती की जाती है। सिर्फ इन लोगों का जो खेती करने का तरीका है वो बहुत अलग होता है। किसी और वीडियो में आपके साथ डिटेल में शेयर करूँगी। तो हम यहाँ पे हमारा जो तूलिप खेत है वो देखना पूरा हुआ और हमने बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़ोटोग्राफी की, फ़ोटोशूट किए और अदिति को तो बिल्कुल भी मन नहीं था कि यहाँ से हम लोग वापस घर जाए। उसको ये वाला खेत बहुत ज़्यादा पसंद आया। और अब हम निकल गए हैं बीच के लिए। हमें सनसेट देखना है तो हम थोड़े शाम के टाइम में निकले हैं। अभी सात बजे है शाम के और हम लोग निकल गए हैं बीच के लिए। हमें वहाँ पे सनसेट देखना है। तो हम लोग यहाँ पे बीच रीच हो चुके हैं और चलिए साथ में आपको भी लेके चलते हैं। जहाँ पे हमने tulips के फ्लावर देखे थे वो लिस्से गांव था और वहाँ से ये वाला जो बीच है पंद्रह से बीस मिनट के डिस्टेंस पर है। तो हम लोग बराबर सनसेट के टाइम पे हम लोगों को यहाँ पे आना था, तो हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं और चलिए साथ में आपको भी सनसेट दिखाते हैं। और ये जो बीच है, ये जो समुंदर है बहुत बड़ा है, आप देख सकते हैं। जब सनसेट होता है तो जनरली लोग यहाँ पे फ़ोटोशूट करने के लिए आते हैं और आराम से टाइम स्पेंड करते हैं। बट यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा होती है तो ज़्यादा देर स्टे करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। खासकर आप समर में आते हैं तो आप बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्टे कर सकते हैं। खासकर छोटे बच्चे यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं क्योंकि यहाँ पे सैंड होती है और जो सैंड में उन्हें शेल्स वगैरह मिलते हैं तो बहुत ज़्यादा फ़न लेते हैं, एंजॉय लेते हैं और सैंड खेलने का मज़ा ही कुछ अलग है। तो हम लोग यहाँ पे रिच हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि ये जो समुंदर है बहुत बड़ा है। और फिर हम लोगों ने यहाँ पे थोड़े फ़ोटोशूट किए और आप देख सकते हैं ये सनसेट और ये फ़ोटोशूट ये बहुत अमेजिंग लगता है। और मैंने इसके पहले भी कुछ समुंदर देखे हैं पर सनसेट नहीं देखा था, तो इस बार मेरी बहुत ज़्यादा इच्छा थी कि सनसेट देखना है और कुछ फ़ोटोशूट्स भी करने हैं।
तो चलिए अब हो चुका है डिनर का टाइम और हम चल रहे हैं इंडियन रेस्टोरेंट जो कि नीदरलैंड के लिस्से गांव में है। तो ये जो सैफरॉन इंडियन रेस्टोरेंट है अंदर से किस तरह से दिखता है और क्या ये सच में India वाली फीलिंग देता है और यहाँ की सर्विस कैसी है और ये लोग इंडियन फ़ूड सच में India, इंडियन तरीके से ही बनाते हैं। तो ये सब कुछ इस वीडियो में मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी। तो जब हम एंटर किए इस रेस्टोरेंट में तब सच में हमको एक बार ऐसे लगा कि हम लोग India में ही हैं और सच में यहाँ का फूड बहुत ज़्यादा टेस्टी है और हमने फर्स्ट टाइम ट्राई किया नीदरलैंड में इंडियन फूड, तो सच में हमें बहुत ज़्यादा टेस्टी लगा। और जो यहाँ के वेटर लोग हैं वो हिंदी बात कर रहे थे और जो यहाँ के मैनेजर अंकल शायद मैनेजर थे जो 40 साल से काम कर रहे थे और वो दिल्ली के थे। हमें सच में बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये रेस्टोरेंट और यहाँ का फूड भी बहुत अच्छा है और सच में ये लोग रिस्पेक्ट भी बहुत अच्छे से देते हैं, बहुत अच्छा लगा। और बस आज का दिन इस तरह से ही था। और यहाँ जो वेटर थे वो हर एक लैंग्वेज जानते थे। और जब हम अदर कंट्री में होते हैं तब हम इंडियन फूड सच में बहुत ज़्यादा मिस करते हैं। तो सच में मेरी जो इच्छा थी इंडियन फूड खाने की तो यहाँ पे मेरी पूरी हुई और मुझे सच में यहाँ का फूड बहुत अच्छा लगा, बहुत सेटिस्फाइड था। और सच में अदिति को भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और सच में ये जो रेस्टोरेंट है India वाली फीलिंग देता था और बहुत इंजॉय किया हम लोगों ने। बस अब हम चलते हैं कैंपिंग हाउस की ओर। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नीदरलैंड पार्ट 4 में, तब तक के लिए बाय बाय।